जयपुर में एक कारोबारी को धमकी भरे मैसेज का सामना करना पड़ा। जानकारी के अनुसार गैंगस्टर रोहित गोदारा के नाम से कारोबारी को धमकाया गया है। इसके बाद श्याम नगर थाना पुलिस इस मामले की जांच करने में जुट गई है। शिकायत में कारोबारी ने बताया कि उन्हें एक अनजान इंटरनेशनल मोबाइल नंबर से व्हाट्सएप कॉल आया था। कारोबारी ने कॉल नहीं उठाया, लेकिन उसके बाद एक वॉइस रिकॉर्डिंग भेजी गई जिसमें एक आदमी के बोलने की आवाज सुनाई दी। रिकॉर्डिंग में उस आदमी ने अपने आप को रोहित गोदारा बताया और कहा, क्या हाल चाल है, रोहित गोदारा बोल रहा हूँ, अभी फोन कर ले भाई, वापस फोन कर ले। इस धमकी भरा मैसेज मिलने के बाद पीड़ित कारोबारी ने श्यामनगर थाने में शिकायत दर्ज करवाई। श्यामनगर थाना पुलिस ने इस मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। वहीं डीसीपी साउथ दिगंत आनंद ने बताया कि धमकी भरा मैसेज मिलने के बाद इंटरनेशनल मोबाइल नंबर की जांच जारी है। उन्होंने यह भी बताया कि अभी तक किसी प्रकार की रंगदारी की बात सामने नहीं आई है। इस घटना के बारे में पुलिस जांच कर रही है और आरोपी को पकड़ने के लिए कड़ी कार्रवाई की जा रही है।